नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है GSmanch पर। मेरा नाम है मंगेश कुमार और साथियों आप हैं मेरे साथ में आज के इस बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज को डिस्कस करने के लिए। एक देखिए, एक जो न्यूज है साथियों, पूरे भारत में बहुत ही बड़े पैमाने पर यह फैल रहा है, इसके बारे में चर्चा हो रही है और वो न्यूज है vande bharat के बारे में। <clears throat> साथियों vande bharat का जैसा कि आप जानते हैं ये ट्रेन एक लॉन्च करी गई थी 2019 में, है ना, जिसको आप लोग जो है ट्रेन 18 के नाम से जानते हैं। शुरुआत में उसका vande bharat नाम था, लेकिन बाद में सरकार ने उसका नाम ट्रेन 18 कर दिया गया था। और अब जो है दोबारा चर्चा में इसलिए है कि उस vande bharat जो ट्रेन थी अब उसका नया वर्जन सरकार के द्वारा बनाया गया है और सरकार बहुत जल्द इसको रूट्स पर आपको दौड़ती हुई मिल जाएगी ये ट्रेन के रूट पर, है ना। तो इसको नाम दिया गया सरकार के द्वारा vande bharat 2.0। यहां पर आप लोग देख सकते हैं अलग-अलग बड़ी-बड़ी मीडिया हाउसेज के ये आर्टिकल हैं। ये चर्चा में क्यों है? <clears throat> सर चर्चा में इसलिए है साथियों क्योंकि देखिए इसने जो है जो bullet train है स्पीड के मामले में bullet train को भी इसको उसने जो है फेल कर दिया है। bullet train का जो रिकॉर्ड है उसको भी इसने तोड़ दिया है। वो कैसे? वो इसलिए देखिए क्योंकि जो 100 किलोमीटर एक घंटे में 100 किलोमीटर की जो रफ्तार है उसको इसने 52 सेकंड में ही पार कर लिया है, है ना। 52 सेकंड में प्राप्त कर लिया 100 किलोमीटर पर, पर आवर की रफ्तार को, जबकि bullet train को इतनी रफ्तार पकड़ने में 2 सेकंड फालतू लग जाते हैं, यानी कि टोटल 54 सेकंड लग जाते हैं। क्लियर? तो चलिए साथियों इस पूरे ही न्यूज को हम बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे, इस फीचर्स को जानेंगे vande bharat के बारे में और इनके जो vande bharat फर्स्ट थी यानी कि ट्रेन 18 और इस ट्रेन के बारे में vande bharat 2.0, इन दोनों में क्या डिफरेंस है, क्या फीचर्स हैं, इन सब चीजों को बहुत ही अच्छे से डिस्कस करेंगे। यहां पर आप देख सकते हैं ये हमारे प्रधानमंत्री मोदी हैं जो कि इसको हरी झंडी दिखा करके रवाना कर रहे हैं। और इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप लोग चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिएगा गाइज। और चलिए आगे चलते हैं, चैनल को जल्दी से SUBSCRIBE कर लीजिएगा और वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। आप सभी लोग मिलकर के डिस्कस करेंगे इस पूरे इश्यू को बहुत ही अच्छे से। यहां पर आप लोग देख सकते हैं साथियों कि ये जो न्यूज इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसने जस्ट 52 सेकंड में 100 किलोमीटर पर आवर की जो स्पीड अचीव कर ली है, पकड़ ली है इसने, जो कि यानी कि रफ्तार ये इसने 100 किलोमीटर पर, प्रति घंटे की रफ्तार को केवल मात्र 52 सेकंड में इसने अचीव कर लिया। जबकि जो रिकॉर्ड है bullet train का, बुलेट, bullet train आपने खूब नाम सुना होगा, भारत में भी चलाने की बहुत तगड़े पैमाने पर बातें की जा रही हैं, लेकिन कोविड नाइनटीन और बहुत सारी समस्याओं की वजह से ये सब प्रोजेक्ट ठंडे बस्ते में था। अब जबकि जो हमारी स्वदेशी कंपनियां थी वो इन सब पर काम कर रही थी और 2019 में हम लोगों ने vande bharat को लॉन्च कर दिया था। अब जो है vande bharat के बाद में इसका जो एक्सटेंडेड वर्जन, इसकी स्पीड, इसके फीचर्स के साथ में vande bharat 2.0 भी हम बहुत जल्द लॉन्च करने जा रहे हैं। और अब हमने इसका जो ट्रायल रन शुरू कर दिया है vande bharat 2.0 का। जो ट्रायल रन साथियों ये अहमदाबाद और मुंबई के बीच में शुरू किया गया था।
और इस ट्रायल रन के दौरान ही, इस ट्रायल के दौरान ही इस ट्रेन ने अपनी हाईएस्ट स्पीड, यानी कि जो बहुत ही कम समय में, हाईएस्ट स्पीड नहीं है ये इसकी, वैसे बावन सेकंड में ये एक साथियों रिकॉर्ड है जो कि बुलेट ट्रेन के नाम है। बुलेट ट्रेन का नाम इसलिए है क्योंकि बुलेट ट्रेन ने हंड्रेड किलोमीटर प्रति घंटे की जो रफ्तार पकड़ी थी वो चौवन सेकंड में पकड़ी थी। लेकिन हमारी जो स्वदेशी है ये पूरी तरह से इंडिविजुअल है, हम लोगों ने इसको बनाया है, इंडिया में इसको डेवलप किया गया है। इसने हंड्रेड किलोमीटर प्रति घंटे की जो रफ्तार है वो मात्र बावन सेकंड में प्राप्त करके बुलेट ट्रेन के रिकॉर्ड को इसने, क्योंकि ऑब्वियसली ये गौरव की बात है क्योंकि जो बुलेट ट्रेन जो पूरे विश्व में जानी जाती है अपनी स्पीड्स के लिए, तो उसको भी इसने फेल कर दिया है। साथियों अगर vande bharat के बारे में बात करें हम तो देखिए इसकी जो स्पीड है वो एक सौ अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड है, जबकि जो पहली जो ट्रेन थी vande bharat वन ट्रेन, जो पहली जो ट्रेन थी जिसको हम ट्रेन एटीन के नाम से जानते हैं साथियों, उसकी जो स्पीड थी वो एक सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटे थी। तो अब हमने जो है इसकी स्पीड को भी बढ़ा दिया है और उसने जो है यानी कि जो ट्रेन एटीन थी उसने जो ये हंड्रेड किलोमीटर प्रति घंटे की जो रफ्तार रफ्तार पकड़ी थी वो चौवन पॉइंट छह सेकंड में पकड़ी थी। डिफरेंस आपको पता लगा ना। तो ये सारी चीज यहां पर आप इनके फीचर्स की अगर मैं बात करूं तो देखिए ये इंडिया की फास्टेस्ट ट्रेन है, सबसे ज्यादा तेज गति से चलने वाली ट्रेन है ये, और ये शताब्दी से भी तेज चलती है। इसका जो ट्रेन का नाम दिया गया था सरकार के द्वारा, यानी कि हम इस ट्रेन एटीन के बारे में बात कर रहे हैं जो पहली जो ट्रेन थी दो हज़ार उन्नीस में जिसको हमने लॉन्च किया गया था। इसकी ये जो एक सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटे की इसकी स्पीड थी हाईएस्ट, यानी कि इसकी जो स्पीड थी वो यानी मैक्सिमम स्पीड कितनी थी वो एक सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटा। दिल्ली से वाराणसी सरकार ने इस रूट पर इसको चलाया था और सात सौ बावन किलोमीटर की कुल डिस्टेंस ये करती थी। और एक चीज आप लोग याद रखना है, इंजन लेस ट्रेन थी। और ये जो इंजन लेस का मतलब ये है कि जिस तरह से आप लोगों ने आप लोगों ने मेट्रो में सफर किया होगा, दिल्ली मेट्रो में सफर किया होगा, उसमें अलग से कोई इंजन नहीं होता है, वैसी ही ट्रेन है। जैसे कि शताब्दी वगैरह या मालगाड़ी या आप कोई और पैसेंजर गाड़ियों में बैठते हैं तो ट्रेन में बैठते हैं, उनमें आपको अलग से इंजन दिखाई देता है शुरुआत में, लेकिन यहां पर ऐसा कुछ नहीं है। ये बिना इंजन की इंजन लेस ट्रेन है। यहां पर अपने आप में ही लोकोमोटिव है, अपने आप में ही हर कह सकते हैं हर डिब्बे में ही अपने आप में इंजन के इसमें चीजें हैं। तो ये इसको इंडिजीनियसली बिल्ड किया गया था सरकार, हमारे जो देश ने ही अट्ठारह महीने में इसको तैयार किया गया था, इसीलिए इसका नाम रखा गया था ट्रेन एटीन। साथियों ये तो थी बात ट्रेन एटीन के बारे में। कुछ और इसके फीचर्स की बात के बारे में इसकी बात करें तो देखिए यहाँ पर वाईफाई भी है इसमें, इसके अलावा GPS based passenger information system है इसमें। मतलब मतलब ये है कि आप इसको ट्रैक कर सकते हैं कि ये ट्रेन अभी कहाँ चल रही है। बायो वैक्यूम टॉयलेट्स हैं, एसी कोचेस हैं और कुछ इसमें जो है साथियों, इसके अलावा बात करें हम तो इसमें ऑटोमेटिक डोर्स हैं। जैसे कि आ, हम बात करें जो मेट्रो ट्रेन है, मतलब ट्रेन नहीं मेट्रो है, जैसे दिल्ली मेट्रो में आपने सफर किया हो तो आपने देखा होगा कि वहां पर भी ऑटोमेटिक डोर्स होते हैं, तो वैसे ही डोर्स इसमें भी हैं। तो ये सारी बातें ट्रेन एटीन के बारे में। अब जो नई vande bharat लॉन्च की है सरकार के द्वारा, उसके क्या फीचर्स हैं?
इसकी जो पहली ट्रिप मैं आपको बता दूं वो 5 अक्टूबर को चलेगी। कहां से कहां तक? नई दिल्ली से कटरा के बीच में। अभी जो फिलहाल देखिए जो ट्रेन का यूजुअल टाइम लगता है 12 घंटे लग जाते हैं नई दिल्ली से कटरा पहुंचने में जम्मू, लेकिन इस ट्रेन से मात्र 8 घंटे में, vande bharat train से मात्र 8 घंटे में यह सफर तय किया जा सकता है। और इस ट्रेन के अगर फीचर्स की बात करें तो इसकी जो फीचर है वो इंजन लेस है, जैसे मैंने आपको बताया सेल्फ प्रोपेल्ड ट्रेन है ये। सभी इसके कोचेज वो एसी कोचेज हैं, चेयर कार, इसमें किसी भी प्रकार का कोई जैसे स्लीपर वगैरह जो होते हैं ना, वो स्लीपर वगैरह नहीं है यहाँ पर। जो इसकी सीट है वो चेयर कार है ये, यानी कि चेयर की तरह की सीट्स हैं। और सीसीटीवी सर्विलांस है यहाँ पर, जीपीएस बेस्ड इंफॉर्मेशन सिस्टम है, वाईफाई लगा हुआ है, आप जाकर के इसके वाईफाई को यूज कर सकते हैं। और जीपीएस सिस्टम है यहाँ पर, मतलब इस ट्रेन को ट्रैक किया जा सकता है कि आप अभी फिलहाल कहाँ चल रहे हैं। इसके अलावा कुछ और चीज़ों की बात करें तो बायो वैक्यूम, यहाँ पर टॉयलेट्स वगैरह हैं और बहुत सारे इसके फीचर्स हैं। इसकी जो स्पीड है साथियों वो शताब्दी एक्सप्रेस से भी ज़्यादा है। वो देखिए जो शताब्दी की मैक्सिमम स्पीड 130 किलोमीटर प्रति घंटा होती है, जबकि इस ट्रेन की जो स्पीड है वो 160 किलोमीटर प्रति घंटा है गाइज, vande bharat 2.0 की। क्लियर दोस्तों? इसके अलावा हम कुछ और चीज़ों के इसके बारे में डिस्कस करें तो हमने इसमें आपको एलसीडी टीवी मिलेगी देखने के लिए, 32 इंची एनर्जी एफिशिएंट एसी है जो कि एनर्जी दक्षता है, है ना, यानी कि ऊर्जा दक्ष एसी है यहाँ पर। Dust free clean air cooling मिलेगी सभी क्लासेस में। इसकी खासियत यही है जो ट्रेन 18 और इसके बीच में जो डिफरेंस है वो मेनली यही है कि जो ट्रेन 18 में क्या था कि उसमें केवल एग्जीक्यूटिव क्लासेस में ये सारी सुविधाएं मिलती थी पैसेंजर्स को, जबकि यहां पर सभी कोचेज में, सभी जितने भी इसके कोच हैं, कह सकते हैं हम डिब्बा, जितने भी इसके डिब्बे हैं उन सभी डिब्बों में इनमें ये सारी फैसिलिटीज मिलेंगी। इसके अलावा यहाँ पर फायर सेंसर भी होगा, सीसीटीवी कैमरेज लगे होंगे और 3 से 4 घंटे का यहाँ पर बैटरी बैकअप भी मिलेगा। अगर आपका फोन वगैरह आपको जो चार्ज करना है, कुछ आपको लैपटॉप चार्ज करना है, कुछ और जो भी और कुछ आपको करना है तो बैटरी बैकअप भी यहाँ पर मिलेगा। जीपीएस सिस्टम से लैस है, एयर प्यूरिफिकेशन सिस्टम है यहाँ पर और क्लीन एयर आपको मिलेगी जो कि सभी प्रकार के जर्म्स, बैक्टीरिया, वायरसेस इन सबसे फ्री होगी, यानी कि इन सबसे मुक्त होगी और फ्रेश एयर यहां पर मिलेगी। तो साथियों ये था vande bharat के बारे में जिसकी चर्चा बड़े पैमाने पर की जा रही है, क्योंकि इस vande bharat जो ट्रेन है, इस vande bharat train ने साथियों क्या किया है कि जो bullet train के रिकॉर्ड को भी तोड़ दिया। bullet train से भी फास्ट गति से ये आगे बढ़ी है और मात्र बावन सेकंड की, दे, मात्र बावन सेकंड के टाइम में इसने जो अपनी मैक्सिमम स्पीड नहीं, नहीं मैक्सिमम स्पीड नहीं, मैं कह सकता हूं कि इसने 100 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड को अचीव कर लिया है। तो गाइज ये था आज का डिस्कशन। उम्मीद करता हूं आपको इंफॉर्मेशन, बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन मिली होगी, सेशन नॉलेजफुल लगा होगा हमेशा की तरह। तो इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिएगा आप लोग, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करिएगा, एक प्यारा सा कमेंट नीचे जरूर लिखिएगा कि आपको सेशन कैसा लगा। इसी के साथ में वीडियो की एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you, thank you so much guys.